कभी जब मिठ्धू आता था तो लोग अपने घरों से निकल निकल कर देखते थे गजराज मिठ्धू अपने दोन में चलता रहता था बे परवा था और लेकिन समय पढ़ने पर परवा भी करता था आप सोच रहे होगे आखिर मिठ्धू है कौन मिठ्धू है राम नगर की विख्यात राम लिला में काशी राज परिवार का साही सवारी था गजनन मिठ्धू एक घटना ने गजनन मिठ्धू की जिंदगी बदल दी बीते 18 माँ से जादा समय हो गया है राम नगर के वंजीव सरक्षन विभाग परिसर में वो कैद है मिठ्धू को वन विभाग दूधा राश्टी पार्ग भिजनी के लिए तयारी कर रहे हैं लेकिन महामत और मिठ्भाग की अदालती करवाई के चलते अब ही भी ये काम लटका हुआ है अब आप सोच रहेंगे मिठ्धू के सजा क्यों मिली है बात है 26 अक्टूबर 2019 को राम नगर की राम लिला से लोटते हुए चंदूली के बबरी शित्र में बनोली चट्टी के पास मिठ्धू ने अपना नियंतरन खो दिया और एक दुकानदार राम शंकर वर्मा को पटक कर गंभी रूप से घायल कर दिया एलाज के दरान राम शंकर की मौत हो गई सूचना पर वन विभाग के टीम महाँती है जाच करती है और जो उसके महावत रहते हैं तुलसी राम सुनकर उसके पास हाती रखने का लाइसंस नहीं रहता है और वन विभाग जो है क्योंकि वन विभाग के एक नियम है कि रजिस्टर्ड हाथी के कान के पास एक चीप लगा जाती है ये चीप जो है मिठु के कान में नहीं लगाया जाता है जिसके तहत वन विभाग करवाई करती है महावत को जीव अधनियम 1972 के तहट कोट पे पेश किया जाता है जहां से उसको जेल भीष दिया जाता है बाद में उसके जमानत हो जाती है अब इधर जो है मिठ्ठु की हालत जो उतनी अच्छी है नहीं वन विभाग ने हाथी के देखरे के लिए तुलसी राम के पुतर रिं लेकर एक सम्विधना भी है वन विभाग ने पकड़ जाने के दो माँ बाद ही ब्याली सवर्सी मिठ्ठु को दुद्धवा राश्टी पार्क भिजनी की कोशिश की सीजियम कोट ने इजाज़त मिल गई थी लेकिन महावत को मामला कोट में विचाला धीन होने के कारे मिठ लुक पेज़ पर लाइक करें और यूटूब पर सबस्क्राइब करें ललूराम जाट कॉम सच कहेंगे ललूराम